अंडा करी खाना तो सभी को पसंद होता है, लेकिन एक ही तरह का रेसिपी खाते खाते कभी कभी बोर हो जाते हैं। तो आज मैं अंडा करी को बिल्कुल नए तरीके से बनाऊँगी। मसाले वही रहेंगे, बनाने का तरीका अलग रहेगा, जिससे इसका स्वाद बिल्कुल चेंज हो जाता है। बहुत ही आसान है बनाना, चलिए बनाते हैं इस स्वादिष्ट रेसिपी को एकदम आसान तरीके से। कढ़ाई गरम करेंगे, सबसे पहले हम मसाला बना लेंगे, उसके बाद में आगे का प्रोसेस दिखाऊँगी। यहाँ पर मैं सरसों तेल में बना रही हूँ। मैं यहाँ पर तेल थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ, आप चाहें तो कम तेल में बना सकते हैं। एक तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। इन दोनों चीज़ों को तेल में अच्छे से पका लेंगे। इसे तेल में ना खुशबू अच्छी आती है, तो हल्का से इसको भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे। इस रेसिपी को बनाने में प्याज को छोटे टुकड़ों में काटें। आप चाहे तो प्याज को पीस कर भी डाल सकते हैं, उससे आपका जो करी है वो बढ़िया बनेगा। प्याज को हमें अच्छे से पका लेना है। फ्लेम को हाई पर रखें, प्याज को लगातार चलाते रहें। प्याज चार से पाँच मिनट में पक जाएगा। यहाँ पर जब ऐसा कलर हो जाए ना, इसके बाद इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर जब प्याज भुन जाए उसके बाद इसमें मसाले में मैं अभी कलर के लिए पहले मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर डालूँगी। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाला है और थोड़ा सा नॉर्मल मिर्ची डाला है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। मसाले को प्याज के साथ अच्छे से मिला दें। आँच को यहाँ पर कम रखा है, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। उसके बाद इसमें पिसा हुआ टमाटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर का पेस्ट बना लिया है। आप अगर चाहें टमाटर के साथ ही लहसुन और अदरक को साथ में पीस लें। मैंने लहसुन और अदरक को अलग से इसमें डाला है। टमाटर को अच्छे से मिला देंगे। इसके बाद इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पर जीरा पाउडर डालेंगे। अब इन मसाले को अच्छे से मिला देंगे। और यहाँ पर मैं क्या करूँगी, इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और यहीं पर नमक डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दें। छोटे चम्मच से एक चम्मच नमक लग जाएगा। नमक ज़्यादा खाते हैं, थोड़ा सा नमक और डाल दें। अब इसको अच्छे से मिलाएंगे। मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक मसाले से तेल अलग ना होने लगे। टमाटर अच्छे से पक जाएगा ना, तेल अपने आप अलग होने लगेगा। तो आपको समझना है कि आपका मसाला भुन गया है। यहाँ पर देखिए बिल्कुल पैन से अलग होने लगा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर छोटे वाले गिलास से एक गिलास पानी डाल रही हूँ। अगर कप से डालेंगे ना तो दो कप पानी डाल दें। इसको अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ पर ग्रेवी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। बस इसको अच्छे से मिला देना है। गरम मसाला डालने के बाद, गरम मसाला मैंने पहले नहीं डाला था, गरम मसाला को बाद में डालना चाहिए क्योंकि वो भुना हुआ रहता है। इसको अच्छे से मिला देंगे और इस करी को आप ढक दें और इसको साइड में पकने के लिए रख दें। इसको पकने में चार पाँच मिनट लगेगा। तो मैं इसको यहाँ पर ढक देती हूँ। आगे का प्रोसेस करते हैं। अगर आप गैस पर बना रहे हैं तो इसको दूसरे साइड रख दें और दूसरे साइड ये काम करें। यहाँ पर उबला हुआ अंडा लिया है, उसमें थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर हल्दी पाउडर डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालें, थोड़ा सा यहाँ पर नमक डाल देंगे।
थोड़ा सा नमक डालें और इसको अच्छे से मिला लें। इस तरीके से नमक और हल्दी डाल देने से ना पहले से जब आप अंडा फ्राई करेंगे तो तेल में ज़्यादा छिटकेगा नहीं, छींटा नहीं उड़ेगा, इसलिए पहले ये डालना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर मैंने मिला लिया है। अब इसको ऐसे बीच से काट देंगे। सभी अंडा को इस तरीके से बीच से काट दें, आराम से काटें। अंडा का जो बीच वाला भाग होता है, येलो वाला, वो निकलना नहीं चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है। बस ऐसे अंडे में कट लगाना है। तो ये अंडा हमारा कट के तैयार है। चलिए अब अगले प्रोसेस में तेल गरम करेंगे। मैंने यहाँ पर दूसरा पैन लिया है। उसके बाद एक एक अंडा को उठा के इसमें डालेंगे। तेल को ठीक से गर्म होने दें, कच्चा तेल में नहीं डालें। सरसों का तेल गर्म होने में वैसे भी टाइम लगता है। अगर सरसों तेल में बना रहे हैं तो उसमें जब धुआँ निकलने लगे ना, वहाँ तक उसको गर्म करना है। अंडे को एक साइड से एक मिनट के लिए पकाना है। बीच में आप देखते रहें अंडा पका के नहीं, उसके बाद अंडे को पलट देना है। तो यहाँ पर मैं तेल को चारों साइड से कर देती हूँ। उसके बाद अंडा को ना आप नीचे से देख लें, एक साइड से पक गया अंडा, फ्राई हो गया है। उसके बाद अंडे को इस तरीके से पलट के दूसरे साइड से भी एक मिनट के लिए सेक लें। एक मिनट से पहले ही अंडा पक जाता है, अच्छे से फ्राई हो जाता है। आप बीच बीच में इसको चेक करते रहें। तो यहाँ पर देखिए इतना तक पक जाना, इसका मतलब हमारा अंडा है वो अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब इसको मैं हटा लूँगी और जो हमने ग्रेवी बनाया है उसमें इसको डालेंगे। तो यहाँ पर ये हमारा ग्रेवी अच्छे से उबल गया है, पक गया है। तो इसमें सभी अंडे के पीसेस को इस तरीके से उठा के आराम से डालें। एक एक करके आपको आराम से डालना है, एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो जो अंडा के बीच वाला भाग है ना वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर ये मैंने सभी अंडे को इसमें डाल दिया है। अब इसको ढक के दो मिनट के लिए पका लेंगे। आँच को यहाँ मीडियम पर रखें, अंडे को आराम से पकने दें। दो मिनट बाद यहाँ पर मसाले में अंडा अच्छे से मिल गया है। तो मैं यहाँ पर ऊपर से एक हरी मिर्च काट के डाल देती हूँ और यहीं पर धनिया का पत्ता डाल दें। बस इस कड़ी को और नहीं पकाना है, हमारा अंडा करी बन के तैयार है। आप यहाँ पर चाहे तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। मैं इसको एक मिनट के लिए ढक देती हूँ और उसके बाद हम इसको उतार लेंगे। आप अपना गैस को बंद कर दें। तो यहाँ पर मैं आपको नज़दीक से इसका थिकनेस दिखाती हूँ, जो कड़ी है वो कितना बढ़िया बनता है। बहुत ही अच्छा स्वाद आता है इसका और बहुत ही अलग सा स्वाद आता है। जो अंडा करी आप खाते हैं ना, उससे ये अलग स्वाद आता है। बनाना कितना आसान है, वीडियो आपने देख ही लिया। बस आपको ध्यान ही रखना है कि जब अंडे को फ्राई करते हैं ध्यान से करना है, अंडे का बीच वाला भाग निकलना ना चाहिए। इतना ही आपको परेशानी मेहनत करना है और कुछ नहीं है। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, चैनल पर नहीं है सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।